बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। चमचा थाली चैनल पर खुशामदीद और welcome. आलूओं को बॉईल करके मैश कर लिया है। आप ग्रेटर से ग्रेट कर सकते हैं, मैंने तो फोर्क से या तो इसको मैश कर दिया है। इतना कटिंग करके आलू डालने से जो है जल्दी से क्या कहते हैं बॉईल हो जाते हैं। इसमें मैंने चाट मसाला डाला है, चिली फ्लेक्स और हींग डाली है। इसको हम पालक के पत्तों पर जो है वो इसको रोल करेंगे, लगाकर इसको फोल्ड कर देंगे और इसके बाद जो है इसको फ्राई करेंगे। कभी कभी घर में बर्गर वगैरह आते हैं तो इस्तेमाल नहीं होते तो ये बिल्कुल कड़क से हो जाते हैं, सूख जाते हैं। आज मैं इसको आपको बहुत ही आसान सा तरीका बताऊंगी जिसमें ये बिल्कुल नरम ऐसे हो जाएंगे जैसे अभी बेकरी से निकल कर आए हैं। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी लिया, इस पर छलनी रखी है, इस पर ये हम अपने बर्गर रख देंगे और इसको सिर्फ 2 मिनट के लिए इसको रखेंगे और इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कितने नरम हो जाएंगे। ये चिकन और आलू को कहते हैं मैश कर लिया है मैंने। इसमें मसाले डालेंगे हम और कहते हैं चिली फ्लेक्स भी डालेंगे, नमक डालेंगे और उसके बाद इसको हम बर्गर पर लगाएंगे। अपने बर्गर में आपको दिखाती हूँ कितने हमारे नरम और मुलायम हो गए हैं। बिल्कुल देखिए कितने सॉफ्ट हो गए हैं, जैसे अभी बाज़ार से हम लेकर आए हैं बेकरी से। अभी तमाम जब मिक्सचर था हम इस पर लगा देंगे और इस पर लगाने के बाद जो है ये मैदे का हमने कहते हैं स्लरी बनाई थी, थोड़ी गाढ़ी बनाएंगे ताकि इस तरह से लग जाए इस पर। फिर इसको हम फ्राई करेंगे, बेसन में डिप करके फ्राई करेंगे। पहले जब फ्राई करेंगे तो इसको हम जैसे बैटर लगाया उसकी तरफ से हम इसके अंदर डालेंगे कढ़ाई के अंदर और ये लजीज मज़ेदार से हमारे बर्गर तैयार हो जाएंगे।
तोड़ता पता नहीं क्यों है।
तो आज से आप भी क्या होते हैं इसी तरह से बर्गर को क्या होते हैं तरोताज़ा बना लीजिएगा। बहुत ही लजीज और बहुत ही मज़ेदार बन गए हैं हमारे। अभी बेसन का घोल हम तैयार कर लेंगे। पहले हम इसमें अपने जो हमने रोल तैयार किए थे पालक वाले वो हम डालेंगे और उसके बाद जो है फिर हम अपने बर्गर तैयार करेंगे। आज नए टाइप के पकौड़े बनाइए पालक के। आपने ऐसे पकौड़े कभी नहीं बनाए होंगे, बनाकर ज़रूर देखिएगा, बहुत ही मज़ेदार बनेंगे इंशाअल्लाह। इस बर्गर को भी हमने इसी तरह से बेसन में डिप करके जो है वो डाल दिया था और ये भी हमारे फ्राई हो गए हैं। दो को मैंने क्या कहते हैं इसमें बेसन में डाला है और दो को मेरी बेटी ने कहने लगी कि ना मुझे अंडे में ही डिप कर दो। तो दो को बर्गर को जो है दो हिस्से जो है मैंने इसको अंडे में डिप करके फ्राई किया है। ये भी बहुत मज़ेदार बन गया है।
वीडियो इस स्टेज पर पसंद आ रही है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर लीजिए फ्रेंड्स फैमिली में, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। फिर इजाज़त दीजिए कौसर को। चमचा थाली चैनल से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वक्त तक दुआओं में याद रखिएगा, रमज़ान में ख़ास तौर पर दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़।